मेरे प्यारे दोस्तों हम लोग यहां पर topic discuss कर रहे हैं professional tax professional tax state government charge करती है under article 276 of the constitution of india state government tax charge करती है to meet the expenses for the maintenance and for the construction of various infrastructures जैसे कि metro बनानी है metro की maintenance करनी है state highways बनाने हैं कि एक हाईवेश की maintenance करनी है और इस प्रकार के वाक्ति और सभी खर्चों के लिए State government को power दी गई है under article 276 कि वो सभी लोगों से एक tax charge कर सकते हैं जिसका नाम रहेगा professional tax, alternatively हम लोग इसको employment tax का नाम भी देते हैं मेरे बेटा ये प्रोफेशल टैक्स या इंप्लॉवमेंट टैक्स का पैसा जो चार्ज किया जा सकता है वो है मैक्सिमम ट्वांटी फाइफ हंडेड़ डूपीज पर एनम पर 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 ये पैसा अगर कोई विक्ति नौकरी कर रहा है तो इंप्लॉयर उसकी सेलरी में से काट के आगे सरकार के पास जमा करवा देगा लेकिन अगर कोई विक्ति सेल्फ इंप्लॉड है जैसे कोई डॉक्टर है कोई इंजीनियर है कोई आर्किटेक्ट है कोई टार्टेट अकाउंट है या इस प्रकार का कोई और सेल्फ इंप्लॉड विक्ति है तो ये सेल्फ इंप्लॉ हाँ है तो ग्रास सैलरी में से हम प्रफेशनल टैक्स का अमान्त लेस्ष कर देते हैं台 जोंस करते हैं major 16 और लेकिन अगर वो सेल्फ एप्तों है तो सल्फ एप्त्र विक्थी के लिए यह ले प्रफेश्शनLES टैस vivo मैंट więc का पैसा का profit and loss account के अंदर debit करना अलाव कर देते हैं जिसको हम लोग कहते हैं deduction अलाव कर देते हैं मेरे बिटा आज की डेट में कौन कौन सी state government सी professional tax charge कर रही है उसके लिए इंडिया का मैप देखीगा और इस इंडिया के गरनाटका बिहार वेस्ट बंगाल जिसको आज कर बंगाल भी कहते हैं आंध्रापरदेश तेलंगाना महराष्ट्रा तमिलाडू गुजराथ असाम गेरला मेगालिया उडिशा त्रिपुरा मध्य परदेश और लास्ट में सिक्किम मेरे बिटा इन सभी स्टेट्स के अलवा और कोई भी स्टेट आज प्रफेशनल टाइक्स का इंप्लॉमेंट टाइक्स चार्ज नहीं कर रहा है अगर चार्ज किया जाता है तो सैलरी के केस में सैक्शन 16 क्लास 2 में लिस्किर इसक्रज कर दीजेगा अगर कोई वेक्षिस सेल्फिप्लॉइट है तो आप उसके प्रॉफित और लास अकार्ड में से डिबिट करेंगे